आज इस वीडियो में हम इस चैप्टर the marathon story के question answer को कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें, how did Athenians defeat the Persians? Athenians ने पर्सियंस को कैसे डिफीट किया, कैसे हराया? तो आंसर है इसका, एथेनियंस जनरल मिल्टिडीज, जो एथेनियन जनरल थे मिल्टिडीज, उन्होंने अपनी आर्मी को तीन हिस्सों में, तीन ग्रुप्स में बांट दिया, लेफ्ट विंग, राइट विंग और सेंट्रल विंग। इन तीन हिस्सों में बांटा। सेंट्रल विंग जो था वो पहले अटैक कर रहा था पर्सियन आर्मी में, फ्रंट मतलब सामने से, फिर उसने इसे दिखाया जैसे कि वो पीछे की तरफ हट रहा है। जैसे कि वो पीछे की तरफ हटा तो पर्सियन आर्मी जो है उसकी तरफ बढ़ी। इस जब वो आगे की तरफ बढ़ी पर्सियन आर्मी तो लेफ्ट और राइट से पर्सियन आर्मी पर एथेनियंस ने अटैक करना शुरू कर दिया और इस तरीके से एथेनियंस ने पर्सियन आर्मी को हरा दिया। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, when and why was the first marathon race run? कब और क्यों फर्स्ट मैराथन मैराथन रेस हुई? तो यहाँ पे क्यों है तो उसके बारे में जवाब दिया है, on the swift defeat of Persian army at Marathon. जब एथेनियंस ने पर्सियन आर्मी को मैराथन गांव में हराया था, मैराथन टाउन में हराया था, तो उन्हें रियलाइज़ हुआ कि पर्सियन आर्मी दूसरी तरफ से जाकर अथेनियंस एथेंस पे अटैक कर सकते हैं। तो उन्हें वार्न करने के लिए, उन्हें चेतावनी देखने के लिए उन्होंने फिलिप फिडिपिडीज़ को फिर से भेजा और फिडिपिडीज़ ने फिर से 40 किलोमीटर दूर दौड़ लगाकर वहाँ पे पहुँचा। पर वहाँ पे पहुँचकर वो जब उसने न्यूज़ दी तो उसकी डेथ हो गई। तो उसकी याद में ही ग्रीस में 1896 में ओलंपिक गेम्स में मैराथन रन, रनिंग भी हुई, जो कि 40 किलोमीटर्स की थी, जो मैराथन ब्रिज से लेकर ओलंपिक स्टेडियम तक खत्म हुई। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, how was the standard length of marathon fixed? Standard length of marathon कैसे फिक्स हुई? तो यहाँ पे आंसर है इसका, पहले तो मैराथन नॉर्मल मैराथन फोर्टी किलोमीटर्स होती थी, पर 908 के ओलंपिक गेम्स में रॉयल फैमिली ने रिक्वेस्ट की कि मैराथन जो मैराथन रेस विस्डर विस्डर कास्टा से स्टार्ट हो तो रॉयल चिल्ड्रन भी इसको देख सके। ठीक है, जब ये ऐसा हुआ तो ये जो ये डिस्टेंस है ये बढ़कर 42.195 किलोमीटर हो गया और इसी को स्टैंडर्डाइज लेंथ कहा जाता है और ये अब फिक्स हो गई है। How did Pheidippides demonstrate quality of commitment, endurance and will power? इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, Pheidippides ran for Marathon to Sparta to help and back to the Marathon. Pheidippides ने मैराथन से स्पार्टा तक मदद के लिए पहुंचे और वहां से वापस भी आए, जो कि 240 किलोमीटर्स था। फिर वह लड़ाई में भी लड़े और जो एथेनियंस हैं उनको हराया भी और फिर दोबारा से ए सॉरी स्पार्टा को हराया, फिर दोबारा से एथेंस में पहुंचे, जो कि 40 किलोमीटर था।
He could make this possible not by just physical strength but of his royal loyalty towards. ये सिर्फ उसके फिजिकल फिटनेस की बदौलत नहीं हुआ, उसकी लॉयल्टी की वजह से भी हुआ। और फिर है इसमें लॉयल्टी टूवर्ड्स एथेंस एंड दिल this will to serve his nation, अपने नेशन के लिए। His strong will power enable him to fight. इसकी उनकी विल पावर ही थी जिसकी वजह से वो फाइट कर पाए उन्हें, और ये कमिटमेंट जो भी इन्हें क्वेश्चन पूछा है सब कुछ हो पाया। What quality do marathon runner of today's need? आज के समय में मैराथन को कौन सी क्वालिटी की ज़रूरत होती है? The marathon runner of today needs the quality of commitment and dedication is preparing for it. Practice will only prepare he runner uh, for the race but will also build in discipline and willpower to endure great physical and mental strain. Mental fortitude help one to gain a positive attitude and push oneself to achieve goals. ठीक है, ये लास्ट का आंसर था इस चैप्टर का और ये भी कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिए। Thank you for watching.